आप में से कई सारे लोगों ने च्यूइंगम तो खाई ही होगी और आपको शायद ये मालूम भी होगा कि हमने कई ऐसी जगह देखी है जहाँ च्यूइंगम हमेशा चिपकी हुई मिलती है, जैसे कि हमारे शूज़, हमारे कपड़े या फिर बालों में। पर आपने क्या कभी ये सोचा है कि च्यूइंगम हमारे मुंह में क्यों नहीं चिपक जाती? तो आइए इस वीडियो में जान लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Discovery Ki Duniya में। इस सवाल का जवाब देने से पहले हमें कुछ बातें जाननी ज़रूरी है, जैसे कि च्यूइंगम का आविष्कार 1814 में जॉन बी कर्टिस द्वारा किया गया था। और हैरान कर देने वाली बात यह है कि ब्रिटेन में हर साल 15 करोड़ पाउंड का खर्च सिर्फ च्यूइंगम से होने वाले कचरे को साफ करने के लिए किया जाता है। और सिंगापुर ने तो च्यूइंगम के कचरे से परेशान होकर ही उसके सेलिंग पर बैन लगा दिया है। अब आते हैं हमारे सवाल पे कि च्यूइंगम हमारे मुंह में चिपकती क्यों नहीं है। इसका राज दबा है इसकी बनावट में। च्यूइंगम की बनावट में सात इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहला है स्वीटनर्स, जो च्यूइंगम को मीठापन देता है, जिसमें नेचुरल शुगर या आर्टिफिशियल शुगर का भी इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा होता है ग्लिसरीन, जो च्यूइंगम को मॉइस्चर देता है। तीसरा होता है सॉफ्टनर, जो च्यूइंगम को सॉफ्ट बनाता है। चौथा होता है फ्लेवर। पांचवा होता है कलर। छठा होता है पॉलीओल कोटिंग, जो च्यूइंगम की बाहरी सख्त परत होती है। और सातवां होता है gum base. Gum base basically तीन इंग्रेडिएंट से बनता है। पहला होता है रेजिन, दूसरा होता है वैक्स और तीसरा होता है इलास्टोमर। रेजिन चबाने वाला मेन पार्ट है, वैक्स सॉफ्टनर के तौर पर काम करता है और इलास्टोमर च्यूइंगम को रबर जैसी इलास्टिसिटी प्रोवाइड कराता है। और हमारे सवाल का जवाब छुपा है रेजिन में, जो कि बेसिकली एक हाइड्रोफोबिक पॉलीमर है। हाइड्रोफोबिक का मतलब होता है कोई ऐसी चीज़ जो पानी को अपने साथ न रखे। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे हम पानी के भरे हुए बर्तन में तेल की अगर एक बूंद डालेंगे तो वो बूंद हमेशा ऊपर ही तैरेगी, वो कभी पानी के साथ मिक्स नहीं होगी। इसी तरह से ये रेजिन होता है जो कभी पानी के साथ मिक्स नहीं होगा। अब आपके मन में ये सवाल आता होगा कि पानी हमारे मुंह में कहाँ से आया, तो इसका जवाब छुपा है हमारे सलाइवा में, क्योंकि हमारे सलाइवा में 99% वाटर होता है और 1% सॉल्ट और प्रोटीन होता है, जिसकी वजह से च्यूइंगम हमारे मुंह में कभी चिपकती नहीं है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.